Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life आज हम फिर हाजिर हैं एक नई interesting information के साथ और आज के हमारी information है What is the difference between chia seeds and flex seed वैसे तो ये दोनों ही seeds एक दूसरे से बिर्कुल different है taste में और appearance में पर ये दोनों ही full of nutrients है इन में पोशक तक्वों की भरमार है तो इसलिए हमें लगा कि इसकी information आपके साथ जरूर शेर करनी चाहिए सबसे पहले start करते हैं ये है chia seeds ये देखिए कितने छोटे ये दाने हैं और आपको इसका size का थोड़ा अंदाज मिले इसके लिए मैंने इसको एक राजमा के दाने के साथ रखा है दुनिया भर में काफी popular है और आज कल ये इंडिया में हर health store में हर departmental store में और online भी available है ये जो chia seeds होते हैं ये बहुत ही छोटे होते हैं और जब आप इसको microscope के नीचे देखेंगे तो इसका जो shape होगा आपको ऐसा लगेगा जैसे जो नदी के किनारे जो पत्थर हुआ करते थे राउंड राउंड ये बिल्कुल वैसे ही दिखते हैं इसका सबसे पहले इस्तिमाल जो aged योधा होते थे वो करते थे इसका सेवन energy को boost करने के लिए करते थे और ये बहुत ही ज़्यादा nutritious है ये तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ और इसका botanical name है Sylvia hispanica और ये आजकल South America और Central America दोनों जगा cultivate होता है ये इसमें बहुत अच्छी मात्रा में protein, omega-3 और fiber होता है और इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में vitamin B, complex और trace minerals जिसमे iron, calcium, manganese zinc और phosphorus है उसकी मात्रा भरपूर होती है और आप इसको खाएंगे कैसे आप इसको चाहे breakfast में के cereal के साथ खाईए आप इसे ऐसे ही खाईए आप इसको roast करके खाईए आप इसको multi-grain डलिये में डालके खाईए और सबसे बड़ी बात यह जो seeds है यह hydrophilic seeds है यानि कि यह बहुत अच्छी मात्रा में chia seeds बहुत अच्छी मात्रा में पानी को अपने अंदर absorb कर लेते हैं यानि कि यदि आप इसको पानी में डालेंगे तो यह पानी बहुत अच्छे से soak कर लेते हैं और करीब अब एसको किसी तरह से बी इस्तिमाल कर सकते हैं आप इसकी पंजीरी वैले जो लड़ी होते हैं उसमें भी chia seeds को रोस्ट करके कर सकते हैं और आप जो drinks बनाते हैं ठंडाई या फिर फालूदा उसमें भी आप chia seeds को सेको कर सकते हैं और chia seeds में क्योंकि अपना कोई बहुत ज़ादा टेस्ट नहीं होता इसलिए यह हर टेस्ट के साथ जेल हो जाते हैं इसके एक वज़ा है यह बहुत ज़ादा पॉपुलर है दुनिया भर में और इसको as a egg substitute भी इसमाल किया जाता है इसको पाने में भिगा कर एक के जगा इसमाल किया जात है जैसे चिया सीट्स सेहत के लिए बहुत ही ज़ादा फायदेबंध होते हैं यदि आपके जॉइंट्स में पेन हो या इंफ्लमेशन हो तो उसको दूर करने के लिए यह काफी हेल्प करते हैं और इस से आपका जो ब्लड कोलिस्ट्रॉल होता है वो भी कम होता है और इसको इंस्टेंट एनरजी बूस्टर भी माना जाता है और यदि आपके घर में बच्चे हो और वो बहुत स्पोर्स एक्टिविटी में पार्टिस्वेट करते हैं तो इनके लिए चिया सीट राम बार्ण है आप उनको दीजिए उससे उनका पॉफार्मंस भी इंप्रूव होग चिया सीट डाजेशन के लिए भी बहुत जादा सहायक होते हैं चिया सीट बड़ी आसानी से मार्केट में अवेलेबल है और इसके 100 ग्राम का प्राइस लगबग 100-200 रुपए होता है चिया सीट का सबसे जादा फाइदा यह है कि आप इसे लॉंग टर्म स्टोर करके रख स सकते हैं तो अब स्टार्ट करते हैं फ्लेक सीट से यह जो आपके सामने है यह है फ्लेक सीट यह देखे आप इसके दाने अबजर्व कीजिए यह जो चॉकलेटी कलर के दाने और यहां देखे यह मैंने राजमा के साथ यह दाने रखे हुए है तो आपको शायद आइडिया लग जाएगा ये कितने बड़े साइज के होते हैं और फ्लेक्सीट को हिंदी में अलसी कहा जाता है और इसको एंग्लिश में लिंसिट भी कहा जाता है और इसका बुटानिकल नेम है लिनम उसीटा टिसीमा और ये देखे ये जो दाने है ये कितने शाइन करते वे दाने है इ और फ्लेक्सीट कोई नई क्रॉप नहीं है ये करीब 8000 साल पहले इसा पूर्व इसे जंगलों में देखा गया था और 1000 साल पहले इसा पूर्व इसको ग्रीक लोग अपनी ब्रेड बनाने में इस्तमाल किया करते थे तो ये देखिए कितनी पुरानी ये क्रॉप इंसान इस्तमाल कर रहा है और अलसी जो है ये बहुत ज़ादा अडप्त जिन पौधा है ये ठंडे क्लाइमेट में भी हो जाता है और गरम क्लाइमेट में भी हो जाता है इसलिए इसको बहुत ज़ादा वैल्यू दी जाती है और यह जो दाने हैं यह सेहत से भरपूर है और इसमें omega 3 fatty acids होता है जो anti-inflammatory माना जाता है शरीर के अंदर cellular level पे जो inflammation होती है यानि कि सूजन होती है उसको यह कम करता है यह सूजन का मतलब यह नहीं है कि फूला फूला सा कुछ उपर बड़ा बड़ा होगा नहीं cellular level पे कोई भी जो बिमारिय होती है ऐसा माना जाता है जब cell थोड़ी इंफलमेट कर जाती है यानि कि थोड़ी सूज जाती है तो वो बिमारियों की जड़ होती है जिसके लिए अलसी बहुत ज़ादा कारगर मानी जाती है flex seed में भी बहुत अच्छी मातरा में पौशिक तत्व होते हैं इसलिए इसका जो comparison होता है हम chia seed के साथ कर रहे हैं परन्तो इसमें एक phytochemicals भी होता है जिसको lignin बोला जाता है जिसमें anti-cancerous property भी होती है तो इसलिए इसको आप यह मान सकते हैं कि कुछ मामलों में यह chia seed से भी और बहतर है और इसको खाना कैसे है इसको खाना बड़े आराम से आपको खाना आप इसको roast कीजिए ऐसे ही खाईए आप इसको roast कीजिए इसको पीस ही और अपनी चपाती में कचोड़ी में मिक्स कीजि कि फ्लेक्सीट को खाने से पहले ग्राइंड करना यानि कि पीसना बहुत ज़रूरी है वरना ये आपके स्टमक से ऐसे ही पास हो जाएगा और आपको इसकी सेहत मन तत्मों का फायदा नहीं मिल पाएगा और जो फ्लेक्सीट का जो टेस्ट होता है वो थोड़ा नटियर होता है यानि कि थोड़ा सा नटी नटी फील होता है आपको और इसलिए आप देखेंगे जो मल्टी ग्रेन ब्रेट्स होती है उसमें इसका इस्तमाल बरपूर किया जाता है और इसका जो कॉस्ट होता है वो का बड़ी आसानी से आपको लोकल स्टोर्स में, ऑनलाइन स्टोर में या डिपार्टमेंटल स्टोर में आराम से मिल जाती है, आपने कई बर फ्लेक्सीड ओयल भी देखा होगा, कई बर लोग सेहत के लिए इसका ओयल भी कंज्यूम करते हैं, तो यह थी आज ही हमारी इसका धारमिक महत्व भी था, तो चिया सीट्स और फ्लेक्सीड दोनों ही सेहत का खजाना है, आप इन दोनों को अपनी लाइफ में जरूर इंक्लूड कीज़ें, और जो चिया सीट्स हैं, इसमें कोई जादा टेस्ट नहीं होता, तो आप इसको किसी भी चीज में जिसमें आप नहीं चाहते कि आपकी रेसिपी में चिया का या किसी दूसरा फ्लेवर आए, वहां आराम से इस्तमाल कर सकते हैं, और फ्लेक्सीड का अपना एक फ्लेवर है, यदि आपको नटी फ्लेवर पसंद आता है, तो आप फ्लेक्सीड जरूर इस्तमाल कीज़ें, और मेरी आ